हमने जो verify payment के लिए 2 pages create किये थे success.html और fail.html अगर हमारा payment success हो जाता है तो हम जो यहाँ पर success.html open होगा अगर payment fail होता है तो fail.html होगा पर इसमें हमें कोई design नहीं की थी तो चले मैंने design पहले सही करके रखी है यह जो file है उसकी link आपको वीडियो की description में मिल जाएगी चले यहाँ से करेंगे copy यह success.ht है उसको आपको paste करना है success.html में तो चले मैंने इसको कर दिया यहाँ पर paste अब आएंगे fail.ht पर fail.ht को यहाँ से करेंगे copy और fail.html में जाके कर देगे paste. चले अब एक बार जो course है उसको enroll करके देखते हैं वो हमें किस सरीके से मिलते हैं. तो चले यहाँ पर है hospital management system का course. ओकी तो मैंने इसको पहले से enroll किया हुआ है इसलिए यह button disable हो चुका है. चले यहाँ से मैं जो course है उसको यहाँ से करूंगा delete. चले अब यह button open हो जाएगा. चले यह मैंने किए enroll यहाँ पर हमें information फिल करनी होगी. चले मैं अभी के लिए कुछ भी information यहाँ पर फिल कर लिते हैं. चले place order. चले सबसे पहले payment को fail करेंगे और उसके बाद payment को success करेंगे. चले मैंने UPI यह जो net banking select की. यहाँ से पूछेगा आपको इसको fail करना है यह success करना है. तो जले इस बार इसको करेंगे fail. तो यहाँ पर हमारी जो design थी वो किस तरह के से होगी. चले करेंगे place order. चले इस बार इसको करेंगे success. तो चले देखते हैं हमें किस तरह के से वो मिलता है. तो यहाँ पर जैसे success करेंगे तो यहाँ पर इस बार की से वो राइट आएगा. ग्रीन कलर में order received. Thank you. Your order has been received. order ID आए जाएगी. किस date पर आपने order दिया है. वो सरी चीज़ आएगी. उसका total आएगा. फिर यहाँ पर मैंने payment set नहीं कित दूले. उसको भी payment method है. online payments. उसका total आया 479. इस सारी चीज़े यहाँ पर हमने create की हुई है. आप